वेल्कम एवरीवन तो दिस वंडरफुल वीडियो जहां पे आज हम देखेंगे हाउ तो यूज एक्सनेस आप लीडिंग ब्रोकर जो आज की डेट में एक्सनेस है उसके आप को कैसे यूज करते हैं है और किस तरीके से अपन उसमें तरेड लेते हैं तो एक और अप्षों तो एक को किया है तो चलो सुआ हो इस वीडिय को स्टार्ट करता है और एक तो सबसे पहले eTXNESS में अगर आपको अकाउंट ओQUEन करना है तो आप सबसे पहली का करते हो आप सबसे पहले BOMINGB exploring किसी भी वीडियो पे जाते हो वीडियो पे जाने के बाद आप हमारे इस लिंक को ऊपन करते हो कौनसे लिंक ओपन करते हो ये वाले को इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहां पहुंचोगे रजिस्टर आपको करना है, रजिस्टर करने का आपको मालुमें एक दम जैसा कि बेसिकली आपको अपना डिटा डालना एक रेडिन अकाउट में जैसा कि अकाउट बनाते हैं Instagram, Facebook पे, जब कंटिन्यू करोगे, कंटिन् लिए demo version रखा हुआ है, तो अब यह account बन गया, अभी जब आपन यहां जाते हैं तो यहां पे अपन को यह plus नवला बटन दिखा रहे है, real, demo और हमको दिखा रहे है, archive, ठीक है, तो बहुत सारे accounts है, वहाँ पे उसको छोड़ देते है, real, आपन को real खोलना है, real, demo खोलना है, तो demo, ठीक है, तो अपन क्या करेंगे, real यह demo, same बात हो थी, तो मैं trade लेके दिखा थी, तो demo दिखा थी, तो ताकि trade भी लेके दिखा पाऊ, तो आपको अपन पे बटन दबाना है, जब प्लस पे दबाओगे तो demo, आप real account खोलोगे, अगर real trading कर में है, paper trading कर में तो demo account होना है, ठीक है, तो यह बहुत सारी चीज़े अपन को इस तरीके से पूछेगा, तो देखो, अगर अपन शुरुवात कर रहे हैं, एकदम beginner type से, अपन आज तक trade नहीं कि अपना budget 100-200 डॉलर का है, 300 डॉलर का है, तो हमारे लिए standard account ठीक है, क्योंकि, यहाँ पे हमको commission बिलक का spread कहते है, तो यहाँ पे 0.2 lots का दिखा रहा है, 0.2 pips का दिखा रहा है अपन को, तो जैसे इंडिन market में भी होता है, कि अपन SBI का stock लेने चाहेंगे, तो अपन जब buy करेंगे, तो थोड़ा महेंगे मिलेगा, sell करेंगे, तो यह हर जगे होता है, तो ठीक है, तो यह standard account उन 0 account, 0 में benefit क्या है, यहाँ पे बहले commission लग रहा है, जो कि मैं calculate कर चुका हूँ, जो spread में खर्चा होता है, उससे आधा लगता है, या कभी लगता है, और spread 0 है, spread 0 होने से benefit क्या होता है, जहाँ पे भी stop loss लगाते हैं और जहाँ भी target लगाते हैं, तो वह वहीं, अभी क्या होता जैसे जा मैंने stop loss लगाया किसी level पर, यह मेरे को पहले point दो निकाल देता है, तो मेरे technical analysis मेरे को problem होती है, जहाँ stop loss लगाता हूँ, stop loss के थोड़ा पहले cut हो गया, अगर event आगे तो event के चक्कर में volatile हो गया, तो उसलिए 0 बैस से अगर आप 500 डॉलर के उपर deposit कर सकते हो, तो which is not a big deal, ठीक है, तो अपन assume करते हैं कि अभी 0 या standard account जो भी deposit कर रहे है, लेट से 0 को पकड़ते है, ठीक है, 0 को पकड़ते है, standard पकड़ते है, कुछ standard पकड़ लेते हैं, ठीक है, पर क्यूंकि कोई है नहीं, अपन को पूछे का currency क्या है, अगर आप cryptocurrency, forex में हो पहले से, अगर या पर सीधे INR ढूड़ना चाहिए, and you deposit an INR account, क्योंकि INR account फाइदा क्या होता है रखने से, USD में क्या होगे, USD में deposit करोगे ना अगर, तो conversion charge पड़ जाता है, यानि आप deposit करोगे, तो वो आएगा, 90 के हिसाब से जाएगा, 85 के हिसाब से आपका loss हो जाएगा थोड़ा सा, मत बस deposit withdraw करने में आपको problem आएगी, तो you be sure, अगर आपका dollar में जुगाण है, यानि USDT में deposit और withdraw कर सकते हो, USD account is best for you, but if you are going to use only UPI और net banking, नहीं करोगे आप बाकी सब, तो please go ahead and make this INR, तो मैं क्या करता हूँ, मैं तो USD में करता हूँ, leverage जो है इंसान इसमें बढ़ा सकता है, 400, 500, 800 202,000 unlimited भी कर सकता है, बट आपको ऐसा नहीं करना चीक, वही बार आपका मन, revenge लेनेगा करेगा, और अगर revenge लेनेगा मन किया, आपका मालो 300 dollar का account था, आपने loss कर दिया, अक्तम से 50 dollar, आपको खराब लग रहा है, आप चाहते, 51 बर में recover हो, तो हमको तो लगाना पड़ेगा, बड़ा पैसा, तो leverage अगर यहां पर बढ़ा के रखेंगे 400-500, तो आप वो 200 dollar में इतना बड़ा ट्रेट लेलोगे, कि आएगा भी सीने 200, या जाएगा पूरा 200, तो gambling हो जाएगी, तो मैं बोलता हूँ, पहले से अपने आपको control करने के लिए, 1 to 100 करा दे, और 100 करा देंगे तो यह easy हो जाएगा, nickname आप अपने अपने अकाउंट को दे दीजिए, मैं my trading account, my 300 dollar का अकाउंट जैसा भी है, तो यह तो हमारे एक demo for YouTube account अपन बना रहे हैं, तो आपन ने बना दिया, ठीक है, पासवर्ट यह अपन को पूछे का, अपन को कुछ भी पासवर्ट रख देना ह है, तो मैं पासवर्ट रख देते हैं, जैसे की, तो मैंने रख दिया यहाँ पर पासवर्ट, तो जो भी पासवर्ट मैंने सेट किया, तो मैंने पासवर्ट रण गया, तो देखो यह एक मेरी ID बनी है, एक account textless का, उस account के अंदर मैंने इतने सारे accounts है, देख रहे हैं आपको real इतने, demo इतने, archive मैंने अपने account hide कर दिया है, जो मेरे accounts है, जिसमें मैंने real पैसे डाले हुए, तो demo for YouTube, अब जब मैं demo for YouTube पे click करूँगा, अब ध्यान से देखें आप लोग, हमको यह चीज़, detail पे जब click करेंगे, और setting पे जब जाएंगे, तो हमको यह दिखा रहा है, login कर पहली बात इसको कहीं नी डालना है, अगर आपनको XNES का terminal यूज करना है, XNES का app यूज करना है, तो दो तरीके के लोग होते है, एक होते है, जो पहले से trade करना, उनको पता होता है, meta trader क्या होता है, तो उनकी आदत meta trader क्यों, तो मुझे XNES मतलम मैं exploring नहीं करना चाहता, मैं बहुत ही rare यूज करता हूँ, यह करता ही नहीं हो, तो बहुत कम यूज करता हूँ, अब आप नए हो मान लो, for example, तो आपके लिए की बात है, MTC को या XNES सीख लोग को दिक्कत नहीं है, तो देखो, अब अपन दोनों में करके दिखाएंगे, तो पहले funds पे जाते है, अब ही देखो, अगर आप 200 डॉलर से स्टार्ट करें, 200 ही पैसा लो, अगर आपको मालू मैं 500 से स्टार्ट करें, 500 ही लो, आप 1000 से करना चाहते हो, तो 1000 डॉलर डालो, आप उतने ही डालो, जितने पैसे से आप ट्रेड कर, तो आपकी साइकोलोजी भी खराब नहीं होगे, लोग मिरे को दिखा रहे है, डेमो अकाउंट है, यह मेरी लिस्ट है, फेवरेट से मेरी फेवरेट है, कि गोल्ड, यूएस्ट, यूए डॉलर में अपने फेवरेट में बढ़ा भी सकता, अगर मुझे इस फेवरेट में मालो, मुझे यूएस 30 को आड करना है, तो मैं यहाँ कि लेना है, तो आपन क्या करें अगर आपन को ट्रेड लेना है, यह market नाम की जगह है, market में क्या है ना मेरे को यह top movers और दुनियादारी बता रहा है, आपके बास समय होगा तो आप अपड़ों trading signal यह खुद देते हैं, US oil में अगर अपन को trade करना, UK US oil में, dollar अभी pressure में नीचे गिर रहा है, तो यह लोग थोड़ा देते हैं, बट मेरे साब से खुद करना लेसे बेटर होता, but still, there is no harm in exploring these options, तो यह आपर study करो, upcoming event बताता है, news बताता है, तो यह काम का नहीं है, trading में काम क्या है, चार्ट कोले आपको इसा यहाँ, अपन पर अपन को trade करना है, अपन gold का चार्ट कोलते है, ठीक है, gold में अपन को दिख रहा है कि market यहाँ पर कैसा, यह time frame एक minute का दिखा रहा है, एक minute का time frame तभी की देखने का मतलब नहीं, पांच minute का देखा आपने, हमने का कि 5 में time frame पर market एक high बना के low बना रहा है, तो अगर मानलो मेरा मन कर रहा है आपे, sell को 62% और buy को 38 दिखा भी रहा है, तो sell पर मैंने click करा, तो पूछ रहे हैं कितने lot, तो मैं आप lot size ऐसे plus plus करके बढ़ा सकता हूँ, यह सीदे में लिख सकता हूँ, बहें मुझे 1 lot gold क buy करना है, और sell करना है, तो मैं क्या करूँगा confirm sell दबाऊंगा, जैसे confirm sell दबाया, तो मैंना क्यों कर रहा है, क्योंकि अपने पास पैसा नहीं है, अपने कितना leverage भी कम कर रहा है, तो obvious सी बात है, अपन यहापे क्या करेंगे, 0.5 करके, इसको try करेंगे sell करने का, ठीक है, management वाला, 0.2 is a fine amount, और अगर आपको लगते हैं कि नहीं मुझे और risk लेना है, तो आप अपना margin को 200 कर लो, 200 भी ideal है, मैं 200 पर रखता हूँ, beginner को suggest करता हूँ, 1100 पर रखे leverage change कर सकते हैं, अभी भी setting में जा कर रहें, कैसे करना है, तो भी भी दिखा देता हूँ, आपको देखो अपन जाते हैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर जाएंगे, account में, detail में जाएंगे, setting में जाएंगे, leverage को change करके, 200 कर देगे, तो जैस मैं दिखा रहा हूँ, अपन खुले market में भी leverage change कर सकते हैं, और वापस आ रहा हूँ, trade करने के लिए, और trade करने आ रहा हूँ, जैसे अपन को यह भी नहीं दे रहा था न, US अपन को, 0.5 करने के लिए, trade, तो अगर अपन इस आपर sell करने जाएंगे, और इसको 0.5 कर देंगे, अगर यहाँ पर, तो करने देगा क्या, देखो, 0.5 करने देगा, तो अब यहाँ आपन को करने देगा, तो हमने 2 lot यहाँ पर shot कर दिए, तो थीकिए, leverage का काम होता है, आपको के change ज़्यदा कर सकते हो, अब देखो, आपन क्या कर सकते हैं, अब अपना trade कहा चल रहा है, अपना trade कहा दिखाएगा अपन को, अपना trade अपन को दिखाएगा, यहाँ पर इस account में, open trade अपने दिखा रहा है, यहाँ पर 2 trade चल रहे है, त आपन को stop loss डाला है इस पर क्लिक करेंगे और take profit stop loss यहां पर डाल सकते हैं कि अगर मेरे को stop loss मालो यहां पर मेरे को set करना है 22 मैंने short किया है तो 2280 की बरना आ जाए और target मेरा 2240 का target मिल जाए मेरे 2260 और confirm कर दिया तो अगर मैंने यहां पर confirm कर दिया ना तो यह मुझे पूरा दिखा रहा है कि मेरा कितने dollar profit होता 697 profit हो सकता 300 का loss हो सकता है इसा very bad trade obviously बाते हैं जो हमने 0.5 extra मार दिया तो एक काम करते 0.5 को बंद कर देते हैं अपनि यहां पर इसको close कर देते हैं close करते हैं मैंने confirm loss में कोई दिखकत नहीं है तो अब अपन को दिखाएगा 0.2 के हिसाब से यहां पर फिर सेक्ट अब stop loss set करना पड़ेगा तो अपने stop loss set करेंगे अपना stop loss card डालेंगे 2280 और यहां डालेंगे 2260 अपना target के भी sell किया हुआ है तो मुझे दिखाएगा कि मेरे loss $100 हो सकता है और profit 267 तिल like 10% का loss हो जाएगा account का यह भी घराब है यह भी खराबात है बट a lot of people prefer like this जिनके पास और पैसे होती है अकाउंट में डाला हजार है मन में आपने 5000 अपने ट्रेट लगा के दिखा देया यह मैंने आपको इसमें लगा अब मैं आपको real trades दिखाऊँगा अब दिखाऊँगा हम इसको मैंने बंद कर दिया क्या मतलब अब क्या देखो मैं आपको login करके दिखाता हूं metatator पे सेटिंग पे जाऊँगा इसको copy करूँगा login को याद रखूँगा mt5 trial 7 है अब metatator पे जा रहा हूं मैं रूख जाओ metatator पे गया तो यहाँ पे मेरे पास कुछ-कुछ-कुछ accounts है मैं यहाँ पे add करता हूँ एक और account exnes पे जाऊँगा और real trial 7 पे क्लिक करूँगा ठीक है server login में पेस्ट करूँगा अपना यहाँ पे मुझे याद तो है नी password मेंने set किया था और मैं login पे क्लिक करूँगा तो आप देखो कि वही account यहाँ login हो गया और यह meditator app है इस पे क्यासा यहाँ पे अपन की list होती है यहाँ पे अपन को trade करना है तो अपन यहाँ पे बीटी सी लिखेंगे बीटी सी अलड़ी होगा यह लिखेंगे एथिरियम एथिरियम क्रिप् पर sell कर दिया तो आपके साथ एथिरियम का चार्ट देखूंगा मैं यहाँ पर तो यहाँ पर ऐसे करके आपन चार्ट देख सकते हैं मैं यह इथिरियम सेल कर दिया randomly यहाँ पे भी मैं stop loss modify position करके अपना stop loss और target यहाँ पर ढाल सकता हूँ वो stop loss target मैं यहाँ से check करूँगा य जो मैंने real account में लिये तो आप महाँ पिसा ना कितना position में लिया point phone लिया point two लिया वो भी आप देख सकते हैं genuine real account है और कितना dollar profit हो कितना dollar loss हो सारी चीज़े आपको वहाँ से दिखाएंगे और real situation तो देखो यह सब basic चीज़े थी तो यह basics ते account खोलते कैसे हैं account को better account कौन सा है तो मैं दिखाता हो real trade तो real trade लेने के लिए हमें भाई open करना पड़ता है tradingview.com तो tradingview.com आपको website आप open करोगे तो आपको charts दिखेंगे अब charts में पनको time frame चूज कर रहा हो था 15 minute का या 5 minute का क्योंकि हम intraday trading वाले हैं हमें swing करने तो हमें एक घंटे का खोलना है यह basic बात है इसक आपको बनाने है एक chart पे price action, price action क्या होता है support resistance निकालना है या तो market कैसा move करता है zigzag में, तो zigzag market theory को follow करेंगे, market zigzag में move करता है support resistance को follow करेंगे trend line support line को, तो चलो start करते है, मैं आपको कुछ trade दिखाता हूँ मेरे, चलो सबसे पहला जो trade आप देख रहे हूँ, यह Dow Jones में है, Dow Jones क अमेरिकन market जैसे इंडिया का है, तो यहां क्या दिखने मिल रहा है, market ना एक zigzag follow कर रहा है, market नीचे गिरता है, ऊपर जाता है, और अपनी एक यहां पे trend line को भी follow कर रहा है, तो हम क्या करते है, हम एक trend line को खीचते है, जो कि तभी valid होगी, जब उस पे तीसरा touch पढ़ेगा, तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, proper कि trade मैंने किस logic से लिए था और आपको इसलिए rewind करके दिखा रहा हूँ, तो जैसे market में तो trend line को touch करके red candle बनाता है, तो मैं यहां पे अपना एक sell trade initiate करता हूँ, यह देख रहा है, यहां पे गए, तो 4.44 lot मारा मैंने, क्योंकि मेरे risk के हिस अपने risk reward ratio बनाया, 1 is to 3, 1 is to 3 इसलिए बनाया, क्योंकि risk reward ratio is everything for a trader, यहां पे मेरा loss मैं manage कर रहा हूँ, 1500 dollar के आसपास मेरे को loss होना, 130 dollar का, और profit होगा तो मैंने को 400 का होगा, यह max अगर मैं लेके life में आगे मढ़ूँ बना, तो मेरा हमेशा benefit होगा, यह आपको मैं other psychology को भी आपको 564 dollar का profit होगा, तो profit loss मेंने 260 किया होगा, तो 564 dollar हमने बना लिए trade करके, अगला trade मैं को cryptocurrency Ethereum में दिखा रहा हूँ, मैं देखता हूँ, Ethereum क्या करता है, एक बड़ा wave नीचे और वापस से एक pullback ले रहा होता है, तो मैं क्या करता हूँ, support zone बनाता हूँ, support zone बनाने के बाद या basically demand बनाता हूँ, cryptocurrency के ऐसी है, bullish market में अच्छा movement देती, तो जब हम देखते है न, जैसे अभी bitcoin बूम कर रहा है, तो market में 22 से दोनों कर सकते हैं, लगि bullish season में ही आपको trade करना चाहिए, Ethereum में मैं क्या करता हूँ, एक important zone को ढूटता हूँ, zone बनाने के बाद, मैं एक long trade लेने क इसमें पंदर में ज़्यादा value बनती है, एक दिन में बहुत ज़्यादा candle बनती ही, तो मैंने ट्रेड लिया Ethereum में, मैंने किया long Ethereum को, और हम देखेंगे, तो हमारा बढ़िया से यहाँ पर हमको target हो जाता है, जैसे target होता है, hit हो गया भी हाँ पर target, तो मैं दिखाऊंगा, यह आपना, मैं pause करूँ मैं इस वीडियो को यहाँ पर, 6 lot मैंने buy के थे Ethereum के, तो 1 Ethereum 3,500 को आता है, तो 6 lot मैंने 21,000 dollar के कैसे ले लिये, आइंको leverage मिलता है न, तो leverage मिलता है अपन को, तो हमने क्या किया, leverage use करा, और leverage, और बिल्कु लेज की मेरा कामी नी चलेगा, क्योंकि मैं 6 lot trade क करूँगा, कित्य dollar का movement आया, यहाँ पर, अगर मैं 3502 से 3569 को minus करूँगा, 67 dollar, 67.26 रूपे मैं 67 dollar का movement आया, अगर मैं यह यह थे Ethereum buy करता, तो सिर्फ 67 dollar कमाता, 3500 रुपे लगा करके, तो obvious सी बात है क्या कमाई हुई, इसलिए हम क्या करते है, हम अपने account के हिसाब से position set करते है ठीक है, अगर मेरा यहाँ पर stop loss, अगर मेरा यहाँ पर 3502 minus 3569 रहे कि मेरा 67 dollar का target था, तो मेरा stop loss यहाँ पर 30 dollar का था, तो 30 into 6 मेरा 180 dollar का loss होता, ठीक है, 30 into 6 180 का loss होता, या 200 का loss होता, 400 का मेरा यहाँ पर profit हो गया, तो यह भी Ethereum, यह नहीं मेरे real account में trade लिया हुआ है, तो हम यह पर Ethereum, Gold, सब कुछ trade कर सकते हैं, तो मैं और example दिखा तो, price action दिखा, आपने क्या था, support पे हमने double bottom बनने का weight किया, अब एक और live trade दिखते हैं, तीसरा trade, अभी देखोगे कि market में नीचे momentum दिया, तो यह 5 lamka tool होता, यह दिखाता है कि market गिर के कितरा jump मारेगा, तो दिख रहा है को 38% के आसपास पहुच गया है, तो 38% का level हो गया, या 50% का level हो गया, सारे level बहुत important होते हैं, जब market उन level के आसपास जाके वापस घुमता है, तो यह आगे 50% के level पे देखो, आपने बाक किया था, 68%, 50% golden zone, golden zone पे आके बनाता है heavy red candle, यह gold का chart है, तो हम यहाँ पे आ करके target ले देगी, risk reward ratio is the most important thing, क्योंकि risk reward ratio नहीं होगा, तो कुछ भी नहीं होगा, अभी इसमें loss भी हो जाएगा, तो चलो ठीक है, एक चोटा loss होगा, लेकिन profit होगा, तो हमको एक बड़ा profit होगा, क्योंकि risk reward 1-2.2 है, अब market देखो यार, बड़ा सताता है गई बार, sideways चला जात है, जल्दी भाग जाते है, देखना benefit आज straight में, मैं नहीं भागा, मैं जान मुझके straight को hold किया, और market मुझे reward देता है, जैसे ही, अगला दिन मतलब शुरू होता है, और market दो फहर के, 12-1-2 बजे के आस-पास, आब भी देखोगे, बड़ी सी candle से मैं है targeted करता है, फिर मैं इस दोनर में आपको क्या दिखाया, 0.2, 0.1 ले ने बोला मैंने, तो मैं खुद वो चीज़ को लो कर रहा हूँ, मैं तो मेरा 0.4,000 का अकाउंट नहीं मेरा, मेरा 15,000 का अकाउंट है, बाकी मैं profit होता हूँ, depending on the situations, तो देख सकते है, 400 दोलर का profit होता है, 400 दोलर कितना पैसा होत लेकिन जो लोग जादा, बहुत बड़े-बड़े ट्रेंड लेते हैं, मैं खुद पहले बहुत ज़्यादा अग्रेसिव ट्रेंड लेता था, ये भी मेरे लिए बहुत लेस अग्रेसिव है, बट मैं ठीक है, मैं इसको बढ़ाऊंगा, मैं प्लान किया है, कि अभी जब य चेडिंग का कोई deadline ने होता, कि आप भी ट्रेंड बंदो जाएगी, ठेडिंग Vivi, लtered को दुनिया बंद हो गई, फ्रही रिदिंग बंद नहीं भ害 थूअइ यहां होँग आ कि अफ़िव श्यू नियुव जेलती हुए दूनिया बंद हो शाए, बहुत हुद पहुदनन साइडवे से कैसे बता चल रहा है, मुविंग आपर इच बीच मा जाता है, चौप हो रहा है, तो मैंने एक बॉक्स बना लिया, जब ये बॉक्स तोड़ता है, पूरा प्राइज पिछला सपोर्ट भी तोड़ देता है, तो मैं यहां पर अपनी ट्रेंड लेने की हिम्मत करत किया, तो मैं देखता हूँ कि मिल रहा है, मैं अगर जोड़ा पहले निकल जाओंगा, क्योंकि उत्ता जाता वेट नहीं करूँगा, अगर मेरा risk reward ratio 1-1.5 भी बन रहा है, ना, fine, I will take the trade, अगर 1-1.5 से कम बनता, वापे trade नहीं लेता, और देखो, मैं कंजूसी नहीं कर रहा हूँ, कंजूसी मत करो, stop loss में, target में कर लो, target चीना, थोड़ा 2-4 पहने निकल जाना, कुछ दो पहने निकल जाना, लेकिन stop loss में कंजूसी करो तो आपको हमेशा परेशानी होगी, तो these are all the real trades and real stories behind, अभी तक कही लोग, कही लोग डर किमारे भाग गए होते, यहाँ पर मैं भाग गया क्योंकि यहाँ पर market 50% से reverse किया, तो यह मैं follow करता हूँ, अब this is my way of trading, you don't need to follow, आप follow मत करो, market में से नीचे गया था, अगर नीचे गया था, तो आपका target हो जाता, बट नहीं, मैंने आप अपना भाग गया, मैं स्ट्रेट से, तो market में fail भी होता है इंसान, ऐसा नहीं कि हर बार target ही होगा, हर बार यह होगा, जैसे यहाँ पर market ने trap trading करा दी, यहाँ पर जो sell करा होगा, वो trap में आ गया होगा, तो हम क्या गरते है, हमने तो trap, मैं तो उस trade को ले नीपा है, तो trap बना तो मैं interested था, trap लेने में, risk reward ratio, हम फिर से plan करेंगे 1-1.5 का gold में, 1-1.5 यहाँ पर risk reward ले करके, हम इस trade को try करेंगे, enter करनेगा, फिर से अपने position sizing, वह ही 0.3, 0.4, 0.5 maximum लेंगे, क्योंकि यह देखो, market कैसा red candle बनाया, अब देख रहे हो, कई लोग का sell hit हो चुगा होता अभी तक, तो मैं आपको targeted हो गया, भाई, क्या सीखने में बिला, मैं pause करूँ मैंने क्या किया, मैंने position कम कर ली, मैंने 0.38 के बदले, 0.5 के बदले, 0.2 कर लिया, तो मेरे को बड़ा stop loss भी आएगा, तो loss उतना ही होगा, कित्ता होगा, 100 dollar का होता loss मेरे को, बड़ा stop loss आता तो भी, तो मेरा बड़ा target आया, बड़ा target आया, मिस तो नहीं हो यह opportunity, भले मैंन मैंने ज्यादा बड़ा पैसा नहीं कमाया, बट मैंने experience कमाया, यार, कंजूसी करने के कारएं, लोग परिशान रहते हैं कि उनका ऐसे लेट होता है, तो 205 dollar का फिर से आपर target आपन को अचीव होता है, तो यह जो account है, मैं यूज कर रहा हूँ, Exynos का, जो मैंने आपको टू तो उसमें participant करने की condition है कि आपका account, एक ही condition है, कोई fees भी रखते हम लोग, क्योंकि I don't want money, we don't want your money, we want की right trader मिल जाए हमको, तो हम इनको fund कर दे, और आप कमाओ, और आप maximum पैसा आप रहो, 80%, 75-80%, 20% हमको दे दो, और account हम आपको देते हैं, पैसे हम आपको देते हैं, बट उसक प्राक्टिस करो भाई, यह सब सीख करके, तो उसके लिए एक ही क्राइटेरिया होता है, account हमारे तो अच्छी, XNES account में आपका, और XNES में, अभी मैं में के मन्त में, XNES के मलेशिया office भी जाके विजिट करने वाला, so I am having good faith in the company, क्योंकि company, बहुत बढ़ी company, मैं दो साल प boomingbulls.com, यह उनकी company के निए, मेरी company का ID है, तो मैं समझता हूँ, और मैं मेरे लेवल पर problem solve कराने की कोशिश करता हूँ, तो this is the support you are getting, which is most important, कि आप एक reputed broker के साथ, एक reputed partner के साथ जाए, उसके company में भी, तो ठीक है, तो आप मैं आपका detail देती है, अब आगे एक और देट दे तो मैं सोचता हूँ, maximum value दूँ, यहाँ पर Dow Jones में फिर से मैं देखता हूँ, कि market एक एक lower level में trending में आ रहा है, यह flat breakout भी दे सकता है, यह नीचे breakout भी दे सकता है, तो हमको क्या करना है, हमको देखना है, कि market price action क्या देता है, market फिर से नीचे की तरफ जाता है, उपर breakout करता है, closing में देता, और मेरे को यहाँ पर solid red candle देता है, वो भी यहाँ पर दो candle देता है, और एक नया low बना देता है, तो price action आप देख सकते हो, अपनी आखों के सामने, नया low बन चुका है, stop loss मैं डालूँगा, logical मेरा, जहाँ पर मैं कंजूसी नहीं करूँगा, target मैं बनाने की कोश करूँगा यहाँ पर, 1 is to 3, मैं Dow Jones 1 is to 3 trade करता हूँ, क्योंकि मेरे को मालूम है, जितना ज्यादा मैं risk reward कोशिश करूँगा लेने का, उत्ता ज्यादा मैं पैसा कमाऊँगा, तो risk reward is most important for me, all my students know about this, all my subscribers know about this, तो gold में possible नहीं होता, बट Dow Jones कैसे, कैसे, कैसे हैसे कर सकता है, दे loss करूँगा, मैं पर दिखाऊँगा, आपको मैंने 8 lots को मैंने हापे short मारा था, 800 डोलर हमने आपे कमाए, ठीक है, 800 डोलर, तो this is it guys, तो अगर आपको देखके समझ में आ रहा है, कि भाई, यह किस तरीके का trade है, जिसे हमको 800 डोलर कमाई होती है, और loss कितना था, इसमें आप divide by 3 कर लो, 800 डोलर के असपास का, 270 के असपास का loss होगा, तो everything is in risk reward ratio, तो मैं इसको बन करता हूँ, ठीक है, तो guys, क्या लगा, कैसा लगा वीडियो देखकर के, मज़ा आया क्या है, मज़ा है तो वीडियो, लाइक बटन को बटन को बटन को दबा दो, वो दबाने से वीडिय भी बटती है, और मुझे बालूब चलता है कि मेरे सब्सक्राइबर का ऐसा वीडियो, do you like videos like this, you want me to make, please comment and let me know, अगर आप नए हो, तो जो सब्सक्राइब वाली बटन है, उस तो दबा दो, दबाने से क्या होगा, मेरे content आपको बहुत जल्दी, और मैं बहुत inconsistent content बना रहा था, but I feel very bad about it, क्योंकि मेरे को बहुत मन करता है, right content बना करके आप लोग के तक पहुचाने का, तो अब मैं आपके लिए बता रहा हूँ, मैं बना चुका हूँ, बहुत सरे अच्छे अच्छे content video, psychology के उपर, mind के उपर, trading के उपर, trading के basics के उपर, advance के उपर, और मैं schedule भी कर च लिंक सारी के सारी description box मिल जाएगी, और बताएं, और आपको basic videos टाहिए, कि advance videos टाहिए, बढ़ाएगे आप लेके लिए, ठीक है, thank you so much.